Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस टाइम पर जो मैं रीडिंग लेकर आई हूँ गाइस आपके लिए, जो फाइव फाइव का जो पोर्टल निकला है अभी, तो उसका क्या असर होगा आपके रिलेशन पर, उसका क्या इफ़ेक्ट्स होंगे आपकी मैरिड लाइफ पर, आपकी लव लाइफ पर, आपके रिलेशनशिप पर, जो भी है वो देखेंगे। तो इस एनर्जीज़ में क्या इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं आपके पार्टनर के ऊपर और इसका क्या असर होगा, आपका जो रिश्ता है, आपका जो रिलेशन है, उसके क्या इफ़ेक्ट्स होंगे, उसके क्या मतलब चेंजेस होंगे, उन चीज़ों को tarot card में देखेंगे। सो डियर गाइज, ये एक जनरल रीडिंग है, आप इसको पर्सनल रीडिंग बिल्कुल मत समझिएगा क्योंकि जनरल है, इतने सारे लोग इस रीडिंग को देख रहे हैं, तो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं कि ये एक जनरल इन्फॉर्मेशन है, जो भी tarot card में आएगा वो चीज़ों को बताया जाएगा। टाइमलेस है, अकॉर्डिंग टू टाइम ये चीज़ें आपके सामने खुद ही आ जाएगा, जो भी एनर्जीज होगी आपके पार्टनर की आपके लिए, ठीक है। एंड राशियाँ मैं इसमें बता दूंगी। और इस रीडिंग को आप कोई भी देख सकते हैं, मतलब आप गर्ल हैं, आप बॉय हैं, आप मेल हैं, फीमेल हैं और रिलेशनशिप के ऊपर रीडिंग है तो किसी भी रिलेशनशिप के लिए आप इस रीडिंग को देख सकते हैं, मैरिड लव लाइफ या फिर किसी भी और रिलेशनशिप के लिए। तो इस पोर्टल में आपके जो पर्सन है उन पर क्या इफेक्ट हुआ है उस चीज़ को देख लेंगे, क्या चेंजेस आए हैं और क्या हो रहा है उनकी लाइफ में, इस चीज़ को देखेंगे, ठीक है। उससे आपकी लाइफ कैसे बदलेगी। आ, कुछ लोगों का मुझे लग रहा है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन है क्या, यहाँ पर एनर्जीज़ है और जो पॉइंट मतलब जो चीज़ें दिख रही हैं मेरे को, पहले मैं उन चीज़ों को बता देती हूँ क्योंकि आपके पर्सन की एनर्जी ही आ रही है, ठीक है। तो एक तो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन दिखाई दे रहा है, दूसरी चीज़ आ, किसी बात को लेकर आपके पार्टनर नाराज़ हैं आपसे, ये चीज़ें दिख रही हैं, ठीक है। थर्ड पर्सन की एनर्जीज भी आ रही है यहाँ पर, मूड स्विंग होता हुआ दिखाई दे रहा है और बेसिकली नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन मेरे को दिख रहा है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। अभी क्या चेंजेस आ रहे हैं उन चीज़ों को देख लेंगे। सो कार्ड्स में मैंने ले लिया है आपके पर्सन की एनर्जीज़ को, देखते हैं। सो पहले मैं राशियाँ बता देती हूँ कि राशि कौन सी हो सकती है। सो मेरे पास वैंड्स है, ठीक है, वैंड्स, सोर्ड्स, वैंड्स ज़्यादा है, सोर्ड्स मेरे पास कम है, ठीक है। कप्स भी कम है, पेंटिकल भी आ, सबसे कम मेरे पास कप है, ठीक है। चले वैंड्स है मेरे पास एंड सोर्ड्स हैं। मैं राशियाँ बता रही हूँ आपको, ध्यान से सुन लीजिएगा। मिथुन राशि हो सकती है आपके पार्टनर की, हो सकता है कि आप किसी तुला राशि से यानी कि लिब्रा से आप डील कर रहे हो, आपके पर्सन लिब्रा हो। एंड कुंभ राशि भी हो सकती है आपके पर्सन की, ये भी हो सकता है कुंभ राशि का पार्टनर हो आपका।
ओके एंड एरीज हो सकते हैं, मेष राशि, सिंह राशि एंड हो सकता है कि आपकी जो पार्टनर हो वो धनु राशि के भी हो, ठीक है। कर्क राशि से भी आप डील कर सकते हैं, हो सकता है कोई कर्क राशि का पर्सन हो। वृषभ, कन्या और कैप्रिकॉन, ये राशियाँ भी मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे बोलना चाहूँगी कि आपकी जो पर्सन की एनर्जीज है, कई बार ऐसी सिचुएशन हुई है आपके रिलेशन में ऑन ऑफ ऑन ऑफ, ठीक है। अभी क्या हो रहा है कि आप ये जो एनर्जीज है इसमें क्या चेंजेस आए हैं, इसमें सबसे ज़्यादा चेंजेस आए यहाँ पर ये आ रही है, कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं आपसे, ठीक है। यहाँ पर मेरे को दो चीज़ें दिखाई दे रही हैं, उनके दिल में फीलिंग्स है, लव बहुत ज़्यादा है आपके लिए, बहुत ज़्यादा आपसे मोहब्बत है और कांटेक्ट आपसे करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर किसी का बर्डन मेरे को दिखाई दे रहा है। उनकी पर्सनल लाइफ में हो सकता है किसी चीज़ का इफेक्ट्स हो, लेकिन आप दोनों के बीच में कुछ ऐसी गलतफहमियाँ, मिसअंडरस्टैंडिंग या फिर कोई तीसरा ऐसा पर्सन, तीसरा ऐसा इंसान जो आपके रिलेशन में आप दोनों को एक नहीं होने देना चाहता है, जो लग रहा है जिसकी वजह से आपके जो पर्सन है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब उनकी बातों को मानते हैं या फिर उनकी बातों पर चलते हैं, ऐसा मेरे को दिखाई दे रहा है। लेकिन अब जो पर्सन है ये, जिसकी भी एनर्जीज है ये, जो भी थर्ड पर्सन है, उसके साथ यहाँ पर वेंट्स की एनर्जीज भी आ रही है और वेंट्स आप देख रहे हो किस तरीके से वेंट्स लड़ रहे हैं, तो अंदर अंदर बहुत ज़्यादा हलचल मची हुई है आपके पार्टनर के, ठीक है। यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है उनकी खुद की एनर्जीज हो सकती है, बहुत ज़्यादा इस टाइम पर स्ट्रेस में है और काफ़ी ज़्यादा आपको लेकर भावुक भी है, क्योंकि कप्स भी है मेरे पास। यहाँ पर वेटिंग एनर्जीज आ रही है जो कि बोल रही है कि नाइन ऑफ बैंड्स की एनर्जीज आ रही है, मीन्स कहीं ना कहीं इंतज़ार कर रहे हैं आपका, आपके साथ वो लम्हे गुजारना चाहते हैं, वो पल गुजारना चाहते हैं जो शायद उन्होंने खुद ही मिस कर दिए। आपके पर्सन की यहाँ एनर्जीज आ रही है कि उनको अफसोस हो रहा है, उनको पछतावा हो रहा है आपसे दूर जाने का। यहाँ पर चैरियट का कार्ड है, आप इस कार्ड्स को देखते जाइए जो कार्ड मैं आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि मैं एनर्जीज कार्ड को देखकर ही सेम बताती जाऊँगी आपको। यहाँ पर मेरे पास लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन का भी है कि भाई हो सकता है कि कहीं ट्रैवल आपके पर्सन ने किया हो, कहीं लॉन्ग मतलब दूर रहते हो, कहीं डिस्टेंस हो, मतलब कुछ एनर्जीज ऐसी आ रही हैं। ज़रूरी नहीं है कि सभी लोगों की हो, लेकिन कुछ एनर्जीज ऐसी आ रही हैं कि डिस्टेंस हो सकता है आपके और उनके दोनों के रिश्ते में भी हो सकता है, और ये भी हो सकता है कि कहीं out of country, state, city कुछ ऐसा है ना। तो और दूसरी चीज़ यहाँ पर चेंज है, क्योंकि चैरियट के चेंज को बता रहा है और ये जो चेंज है वो कहीं ना कहीं आपके रिलेशन के लिए अच्छा इफेक्ट्स लेकर आएगा, ठीक है। ये जो समय है वो आपके रिलेशन के लिए एक इम्प्रूवमेंट का रिलेशन का टाइम है, एक अच्छा टाइम है, मैं देख रही हूँ पॉजिटिव एनर्जीज है। दूसरी चीज़, आपके जो पर्सन है वो कहीं ना कहीं आपके बारे में ओवर थिंकिंग कर रहे हैं और उनको अब ऐसा महसूस होने लगा है, अब उनको ऐसा लगने लगा है कि जैसे आप उनके लिए बहुत ज़्यादा मतलब एक इम्पोर्टेंट पर्सन होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं मैं देख रही हूँ कि सब चीज़ें ठीक थी आपके रिलेशन में, लेकिन थर्ड पर्सन को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपने के पर्सन ने दिया, इम्पोर्टेंस दी और वो उन्हीं की तरफ चले गए। मैं यहाँ पर ये भी देख रही हूँ कि third party को बहुत ज़्यादा आपके पर्सन ने इम्पोर्टेंस दी या फिर थर्ड पर्सन को बहुत ज़्यादा मतलब रिस्पॉन्स दिया। अब ये third party जो भी है वो हो सकती है कि फैमिली की भी हो, फैमिली की तरफ से हो, जो कि आपके पर्सन को अपनी तरफ कनेक्ट करना चाह रही है। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर ये भी देख रही हूँ कि अगर फैमिली है आप दोनों के बीच में तो कहीं ना कहीं फैमिली पूरी तरीके से डिपेंड है इनके ऊपर, ऐसा हो सकता है, ज़रूरी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि फैमिली जो है वो आपके पर्सन को पूरी तरीके से अपने तरफ रखना चाहती है। फैमिली का बहुत ज़्यादा मतलब कहा आपके पर्सन मानते हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं ये भी देख रही हूँ कि फैमिली का बर्डन भी बहुत ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि देखो आपके जो पर्सन है आ, वो फैमिली को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं। अगर फैमिली है और फैमिली जो है वो इस चीज़ का फ़ायदा भी उठाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं बर्डन भी बहुत ज़्यादा है। फैमिली अपने हिसाब से आपके पर्सन को चलाना चाहती है, चाहे वो गर्ल हो, बॉय हो, कोई भी हो। यहाँ पर दो चीज़ें दिखाई दे रही हैं, क्योंकि आपके पर्सन जो है उनकी फीलिंग्स में लव है। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगी कि आपके पर्सन जो है वो कहीं ना कहीं कुछ मुझे अग्रेसिव भी दिखाई दे रहे हैं। हो सकता है कि आप दोनों के बीच में कोई गुस्सा, कोई नाराज़गी, कोई गलतफहमी हो गई, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं ये दूर चले गए हैं। लेकिन दूर जाने के बाद इनका मन जो है वो आपके बिना नहीं लग रहा है और ये लौट आना चाहते हैं। तो यहाँ पर जो मूड है वो स्विंग हो रहा है, रह रह के आपकी याद आ रही है, रह रह के आपकी बातें याद आ रही हैं, जो आपका रिश्ता रहा एक दूसरे के साथ ना, वो चीज़ें बहुत याद आ रही हैं। यहाँ पर आप देख रहे हो बैंड्स पकड़ के एक पर्सन खड़ा हुआ है ना, और उसको बहुत ज़्यादा अपने पर्सन की याद आ रही है, इंतज़ार कर रहा है और वो ये सोच रहा है कि भाई कैसे भी करके ना वो इंसान लौट आए मेरी लाइफ में, वो पर्सन मेरी लाइफ में लौट आए, क्योंकि मैं अब उसके बिना मतलब अच्छा नहीं लग रहा है मुझे उसके बिना, मैं उसके बिना लाइफ में कैसे आगे बढ़ूँ। तो मतलब एक तरीके से आपके पर्सन की लाइफ भी जो है ना वो रुक गई है, स्टक हो गई है। मतलब आगे बढ़ने के ऑप्शन हज़ार हैं, आगे बढ़ना चाहें तो बढ़ सकते हैं, लेकिन मन उनका स्विंग हो रहा है, मन नहीं लग रहा है। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर यह भी देख रही हूँ कि कुछ चीज़ों में आपके पर्सन आपसे मूव ऑन कर लिया, मूव ऑन करके हो सकता है कि वो आपसे दूर चले गए हो। और कुछ मामले मुझे ये भी लग रहा है कि थर्ड पर्सन को बहुत रिस्पॉन्स दिया, ही शी कोई भी हो सकता है, लेकिन अब वो लौटना चाहते हैं, उस थर्ड पर्सन के रिश्ते को तोड़कर लौटना चाहते हैं, क्योंकि वो आपसे बोलकर तो यही गए थे जहाँ तक मैं देख रही हूँ, या फिर ब्लॉक किया होगा, नहीं बोला होगा तो अचानक से ब्लॉक कर दिया।
या उनके व्यवहार में आपको ऐसा महसूस हुआ होगा कि ये तो वो पार्टनर ही नहीं है, इसका तो व्यवहार ही चेंज हो गया, इसका तो वेब चेंज हो गया, मतलब खिंची खिंची से रहने लगे होंगे, इग्नोर करने लग गए होंगे आपको, सडनली आप आपसे बात करना बंद कर दी होगी। तो ये सारी चीज़ें भी मुझे आपके पार्टनर की दिखाई दे रही हैं बहुत ज़्यादा। तो अब ये जो चेंजेस उनमें आए थे ना, तो दोबारा से चैरियट का कार्ड है तो फिर से चेंजेस आए। अब क्या हो रहा है कि आगे तो बढ़ गए, मूव ऑन करने के लिए बोल तो दिया कि भाई मुझे नहीं रखना, या मैं मूव ऑन कर रहा हूँ, या मैं अपनी फैमिली को इम्पोर्टेंस दूंगा, फैमिली की बात मानूंगा, लेकिन आगे जा नहीं पा रहे हैं। मतलब आपसे दूर आ, कह तो दिया कि भाई मूव ऑन कर लो, या आप अपना रिलेशन देख लो, या आप अपने हिसाब से मुझे अपने हिसाब से चलने दो, लेकिन वो लौट आना चाहते हैं, वो आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं। आपके बिना उनकी लाइफ में इस टाइम पर टेंशन बहुत ज़्यादा हो रही है। फाइनेंशियल हो सकता है कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम या फिर करियर से रिलेटेड प्रॉब्लम भी आपके पर्सन की हो सकती है कि इस टाइम पर। सो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपका जो पर्सन है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहा है, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि थर्ड पर्सन जो भी है उसके साथ आपका पर्सन शायद उसके साथ कुछ लाइफ सेट हो गई है, या कुछ फ्यूचर में शायद हो सकता है कि आ, कुछ थर्ड पर्सन ऐसे हों जिनका आ, जिनके साथ आपके पर्सन का फ्यूचर फिक्स हो गया हो, है ना। तो वो भी एनर्जीज मुझे यहाँ पर ऐसी मिल रही है कि वो उनके साथ आगे नहीं बढ़ना चाहते हैं, बीच में ही वो उस रिश्ते को तोड़ देना चाहते हैं। जो थर्ड पर्सन के साथ रिश्ता हुआ है ना, उस रिश्ते को तोड़ देना चाहते हैं और आपके पास लौट आना चाहते हैं। जैसे कि मतलब बोल के गए थे कि भाई मुझे नहीं आपके साथ रहना है, बोल के गए थे कि मुझे नहीं अब इस रिलेशन में रखना है, जैसे कम्युनिकेशन ब्लॉक कर दिया, साइलेंट कर दिया, या फिर आ, उनका व्यवहार बदल गया, जो भी एनर्जीज हो। लेकिन जिस पर्सन के साथ उन्होंने फ्यूचर में स्टार्ट किया या फिर जिस थर्ड पर्सन के साथ वो बढ़ने लगे आगे, तो अब उनको जाके रियलाइज़ हो रहा है कि भाई अभी मैं इसके साथ फ्यूचर तो नहीं देख सकता, तो वो वापस कम बैक हो रहे हैं। तो मुझे यहाँ पर ये भी एनर्जीज आ रही है आपके पर्सन की, जैसे कि अचानक से कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वो बदल दी हैं। दूसरी चीज़ यहाँ पर मुझे ये भी आ रही है कि बहुत ज़्यादा मतलब कुछ बातें ऐसी जो आपके और इनके बीच में हो गई, जैसे आर्ग्यू किसी बात को लेकर या आ, किसी बात को लेकर गुस्सा बहुत ज़्यादा आपके, आपने ऐसा कुछ बात की तो आपके पर्सन ने आपको कुछ आ, आप हो सकते क्योंकि आपसे भी मिस्टेक हुई है, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है उसमें कहीं ना कहीं आपसे भी कुछ ऐसी मिस्टेक्स हुई हैं जिसकी वजह से भी आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया, या फिर आपने कुछ बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा गुस्से में बोल दिया होगा क्योंकि वो इग्नोर कर रहे थे, या फिर वो आपकी बात नहीं मान रहे थे, समझ नहीं रहे थे, तो आपने भी कुछ उनको बोल दिया होगा तो वो बहुत हर्ट हो गए, है ना। तो इस बात पर भी ना गुस्सा होकर बैठ गए हैं आपके पर्सन। आना तो चाह रहे हैं, और मुझे आप दोनों के बीच में कोई थर्ड पर्सन भी नज़र नहीं आ रहा है। यहाँ पर ये भी हुआ है कुछ लोगों में कि भाई third party नज़र ही नहीं आ रही है। अगर आपकी जो लड़ाई है, झगड़ा है या फिर आर्ग्यू है, इस वजह से हुई थी कि आप मुझे इग्नोर कर रहे कर रहे हो, आप मुझसे बात नहीं करना चाह रहे हो या फिर आप मुझे रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हो, हमारे बीच में कोई थर्ड पर्सन है, अगर ऐसी वैसी कोई बात थी तो भी मैं देख रही हूँ कि यहाँ पर मुझे थर्ड पर्सन तो कोई नहीं दिखाई दे रहा है। आपका पर्सन ज़रूर आपके बारे में सोच रहा है और कहीं ना कहीं लव भी बहुत है, गुस्सा भी बहुत है। तो ये दोनों चीज़ें दिख रही हैं और यहाँ पर इफ़ेक्ट्स क्या हो रहे हैं, अब आपके ऊपर इफ़ेक्ट्स क्या पड़ेंगे जो ये एनर्जी है, इस एनर्जीज़ में ज़रा देख लेते हैं tarot card से। सो कोई भी पर्सनली कांटेक्ट करना हो आपको तो सिर्फ मैसेज पर करें, मुझे व्हाट्सअप मैसेज नंबर दिया है उस पर करें, नो कॉल। एंड इंस्टाग्राम का लिंक दिया गया है, वहाँ पर फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर भी मैं अपडेट रहती हूँ और मैं आपको एंजल्स गाइडेंस या जो भी होता है वो देती रहती हूँ टाइम टाइम पर। सो आप वहाँ पर भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी आपको आंसर मिलेगा। एंड देख लेते हैं यहाँ पर कि जो इफ़ेक्ट्स हैं, जो चेंजेस दिख रहे हैं, उन चेंजेस का क्या इफेक्ट्स होगा। ओके, सो फर्स्ट देखो, फर्स्ट कार्ड यहाँ पर यही आया है कि भाई वो आपके पास एक होके रहना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं, लौट आना चाहते हैं, वो आपकी और अपनी लाइफ को एक बनाना चाहते हैं। यहाँ पर आप कार्ड्स भी देख रहे हो, जो भी कार्ड्स मेरे पास आ रहा है वो कार्ड्स यहाँ पर यही कह रहा है कि भाई अब वो दिन दूर नहीं जब आप लोग साथ होंगे। यहाँ पर मैं इस चीज़ को देख रही हूँ। देखिए गाइस, यहाँ पर फोर कार्ड्स लिए हैं भाई कि इफ़ेक्ट्स क्या हो रहा है, जो पोर्टल पड़ा है इसका होगा क्या असर। तो इसका जो सिंपल सा असर है वो मैं वन वर्ड में बता देती हूँ, बाकी मैं कार्ड भी एक्सप्लेन कर दूँगी। वन वर्ड में ये है कि भाई बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका रियूनियन हंड्रेड परसेंट होगा, और इससे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ, क्योंकि यहाँ पर जो कार्ड्स हैं वो कार्ड्स ही कुछ ऐसे आए हुए हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ। फर्स्ट कार्ड में यहाँ पर मेरे को लव दिख रहा है, ठीक है। ये लव यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि भाई आप दोनों के बीच में जो भी आर्ग्यू हुई, लड़ाई झगड़ा, ये थर्ड पर्सन आया, उसका इफ़ेक्ट्स ये हो रहा है कि अब वो प्रॉपर तरीके से आप दोनों के बीच से रिलेशन से निकल जाएगा, जो भी third party है, चाहे वो फैमिली से रिलेटेड हो, चाहे कोई ही she हो। आपका पर्सन आपको भूला नहीं है, उसको आप पूरी तरीके से याद है, दोबारा से आपके साथ लव चाहता है, फ्यूचर चाहता है, ठीक है। यहाँ पर मेरे को फ्यूचर बेस्ड एनर्जीज दिख रही है। फ्यूचर में आपका साथ लिखा है, आपके पर्सन का साथ। आप दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करोगे आगे जाके, एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगे और एक दूसरे के साथ आपका बहुत लव होगा। यहाँ पर मेरे को एनर्जीज आ रही है, फ्यूचर बेस्ड एनर्जीज आप दोनों की। आप भी चाहें तो फ्यूचर एनर्जीज पर्सनली आप ले सकते हैं, पूछ सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पर तो अगर जैसे मैं देख रही हूँ कि फ्यूचर क्या होगा आपका, तो फ्यूचर में एनर्जीज यहाँ पर हो रही कि अगर आपका साथ हो गया तो फ्यूचर में कहीं ना कहीं बहुत ही खूबसूरत एनर्जीज है, आप स्टेबल होंगे फ्यूचर में, आपका एक दूसरे का सपोर्ट मिलेगा। यहाँ पर मैं देख रही हूँ कुछ ऐसी चीज़ें होंगी आप दोनों की लाइफ में, आपके रिलेशन में, जिसमें आप पूरी तरीके से हैप्पी होंगे। ब्लेसिंग एनर्जीज है और एक होता है ना कि मतलब जब हमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है, बहुत ज़्यादा खुश होते हैं तो लगता है ना कि भाई हम अपने जो विंग्स हैं, जो पंख हैं, सारे फैला लें मतलब, या फिर हम उड़ जाएं हवा में, तो ऐसी वाली मतलब एक बहुत ही खूबसूरत सी एनर्जीज आ रही है जो I can't explain, मतलब बहुत ही खूबसूरत सी एनर्जीज आ रही है फ्यूचर वेज। और यही फ्यूचर में है कि आपका साथ जो है आपके पर्सन के साथ है, है ना। और यहाँ पर एंजल्स जो हैं वो आपको ब्लेसिंग एनर्जीज है और ये ब्लेसिंग एनर्जीज ही आपको फ्यूचर तक लेकर जाएगी। हाँ, कुछ चीज़ों में ऐसा भी मेरे को दिख रहा है कि जो अभी के टाइम में इस समय आपका पर्सन पूरी तरीके से साइलेंस वे में, लेकिन उसका जो मूड है, उसका जो माइंड है या उसका जो दिल है वो धीरे धीरे से चेंजेस हो रहा है, ठीक है। जो गलतफहमियां आप दोनों के बीच में थी, जिन गलतफहमियों की वजह से आपका रिश्ता टूटा था, वो गलतफहमियां सबसे पहले तो मुझे दूर होती हुई दिखाई दे रही हैं, ठीक है। आ, एक एनर्जी मेरे को ऐसी भी दिखाई दे रही है, वो एनर्जीज यहाँ पर फ्यूचर स्टेबल एनर्जीज तो है ही, लेकिन सी, सीधी सी जो एनर्जीज आ रही है वो निगेटिव एनर्जीज जो भी थी, जो स्ट्रेस था, गलतफहमियाँ थी, वो दूर होती हुई दिखाई दे रही हैं आप दोनों के बीच में। सो डियर गाइस, यही था इफेक्ट्स आपका ऊपर पड़ने वाला है आपके रिलेशन के ऊपर, जो कि काफ़ी खूबसूरत एनर्जीज आ रही है। Take care, bye bye.